इंडिन शेर मार्किट ने नया एतिहास रचा है और ये पहली बार नहीं जब भारत ने कोई एतिहास रचा हो आज कल आए दिन एतिहासिक रेली देखी जा रही है और इसका सबसे ज़्यादा फायदा BAC और NAC को हुरा है BAC के बाद अब NAC की कंपनियों के मार्किट का इपलाइजेशन ने 4 ट्रिलियन डॉलर क्रोस कर दिया है आपको बता दे कि ये रिकॉर्ड एक दिसम्बर को बना जब NAC के निफ्टी 50 इंडेक्स ने 20,291 के करीब अंग का नया एतिहासिक उच्छ स्थर बनाया वहीं इसके साथ एक दिसम्बर को निफ्टी 50 इंडेक्स के अलावा निफ्टी 500 इंडेक्स ने भी 18,140 के करीब के अंग का इतिहासिक उच्छ स्थर बनाया था देखो ये तो साफ है कि इंडिन शेयर मार्किट के लिए ये साल शानदार साबित हो रहा है पिछले कुछ महीनों के दुरान दोनों सेंसेस और निफ्टी लगातार नहीं उचायों पर पहुँच रहा है बीते पांच सप्ता के दुरान सेंसेक्स करीब 3700 अंक यानी की 6 प्रतीशत मजबूत हुआ है नवंबर महीने में मिट कैप में 10 प्रतीशत तकी तेजी देखने को आई और स्मॉल कैप इंडेक्स 12 प्रतीशत मजबूत हुआ है एनसी के लिए इतिहास का पहला मौका है जब उनकी लिस्टेट कंपनीज का मिट कैप 4 बाई 4 ट्रिलियन डॉलर के पार निकला है अभी भारत की जीडीपी का साइस साड़े 3 से 4 ट्रिलियन डॉलर के बीच है और भारत साल 27 तक जर्मनी और जपान को पीछे छोड़ कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनमी बन जाएगा और वहीं साल 2050 तक जीडीपी का साइस 45 ट्रिलियन डॉलर तक पहुँच सकता है आपका इस पर क्या कह रहा है मैं कॉमन सेक्शन में लिखके बताएं अगर आपका मारे वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेय करना ना भूलो और हमारे चैनल पैसा लाइफ को अभी सब्सक्राइब करने